नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide group पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं set paper नंबर 15। इससे पहले हम 14 set paper ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं अपने चैनल पर ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर, जो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे एक साथ। अगर आपने वो नहीं लगाए हैं तो एक बार जाकर उनको ज़रूर देखें, हो सकता उनमें के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आपको काम आ जाएं। तो दोस्तों, इस set paper में आपके लिए मिलेंगे 30 क्वेश्चन प्लस एक आपका सरप्राइज क्वेश्चन होगा। तो अपना स्कोर और सरप्राइज क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं set paper. सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। आपसे पूछा गया है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ पर होता है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो लाल रक्त कणिकाओं अर्थात आरबीसी का निर्माण जो होता है वह अस्थि मज्जा में होता है, जिसे हम बोन मेरो भी कहते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा दूसरा क्वेश्चन। आपसे पूछा गया है, अभी हाल ही में विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया गया है, वह किस दिन मनाया गया है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। तो विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च को मनाया गया है। Option number A right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों, इलेक्शन चल रहे हैं, इलेक्शन से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का उल्लेख है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 324 राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 ये रहा स्क्रीन पर। क्या पूछा गया है आपसे, भारतीय मानक समय किस पर आधारित है? बताइए क्या होगा आपका आंसर इस क्वेश्चन के लिए। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, ज़रूर बनना चाहिए। आपसे क्या पूछा गया है, विश्व की सबसे लंबी लवणीय गुफा मलहम की खोज हाल ही में किस देश में की गई है? बताइए क्या होगा आंसर आपका इस क्वेश्चन के लिए। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो इजराइल इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number A. Next question देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 6 ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों, आप सभी से पूछा गया है मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? बताइए क्या होगा इसका आंसर।
चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। 120 80, option number B right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सेवन। आपसे क्या पूछा गया है, निर्वाचन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। तो option number D right answer हो जाएगा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों आपसे पूछा गया है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, विकल्प का चयन करना है जो इस श्रृंखला को पूरा करेगा। आपके पास श्रृंखला दी हुई है M L H G C B, next क्या होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है आपको। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो option number A X W इसका राइट आंसर हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आखिर ये आंसर कैसे आया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों क्वेश्चन है, हाल ही में रेल मंत्री पीयूष गोयल ने किस राज्य के लिए नए रेलवे जोन की घोषणा की है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो दोस्तों आंध्र प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नए रेलवे जोन की घोषणा की गई है मंत्री पीयूष गोयल जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, क्वेश्चन नंबर दस, ये रहा स्क्रीन पर। क्या पूछा गया है आपसे, भारत का मानक समय ग्रीनविच माध्य से कितना आगे है? बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन के लिए आपका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो इस क्वेश्चन का आपका option number D right answer हो जाएगा, पाँच घंटे तीस मिनट, ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं रीजनिंग का क्वेश्चन है। क्या पूछा गया है, अक्षरों का कौन सेट इसे पूरा करेगा। आपके पास एक सेट दिया हुआ है, इसका कौन सा सेट इस श्रृंखला को पूरा करेगा, बताइए। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर सीरीज़ पूरी लिखकर बताइएगा कि पूरी सीरीज़ लिखने पर क्या आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों अभी हाल ही में किस तिथि को शून्य भेदभाव दिवस के रूप में मनाया गया? हाल फिलहाल का क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, ज़रूर बनना चाहिए। बताइए क्या होगा आंसर।
चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस जो है आपका ऑप्शन नंबर ए एक मार्च राइट आंसर हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। Option number A right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ये रहा स्क्रीन पर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो दिए हुए ऑप्शंस में से कैल्शियम इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number A. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। आपसे फिफ्टींथ नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है, भारत का दक्षिणतम बिंदु साउथर्न टिप क्या है? क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। तो भारत का दक्षिणतम बिंदु जो है ऑप्शन नंबर बी निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर आपके। आपसे पूछा गया है मानव शरीर के अंदर रक्त निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर। तो दोस्तों मानव शरीर के अंदर रक्त जो है आपका ऑप्शन नंबर सी हेपेरिन के कारण नहीं जमता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन है, कोडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? बताइए क्या होगा इसका आंसर कमेंट बॉक्स में। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। कोडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर पूछा गया आपसे, ऑप्शन नंबर सी पालनी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन ये रहा स्क्रीन पर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। भारत का मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपना पद धारण करता है, वो शर्तें दी गई हैं कब तक? तो शर्तें जो हैं आपके सामने हैं, बताइए कौन सी शर्त सही है। चलिए चेक करते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त बनने के लिए क्या शर्त है, कब तक के लिए है। तो इसका option number C right answer है। क्या लिखा गया है, छः वर्ष के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु, इनमें से जो कोई भी पहले हो उस वर्ष तक वह मुख्य चुनाव निर्वाचन आयुक्त अपने पद पर रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या पूछा गया है आपसे, हमारी हड्डियाँ तथा दांत सामान्यतः किसके बने होते हैं?
बताइए आपका आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन के लिए। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका tri calcium phosphate right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों, भारत के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। भारत के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो थे वो सुकुमार सेन थे। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ये पूछा गया है आपसे, निम्नलिखित विटामिन में से किसमें कोबाल्ट पाया जाता है? आपको उस विटामिन का नाम बताना है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। आपके पास ऑप्शन ये रहे, बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर है। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो विटामिन में कोबाल्ट जिसमें पाया जाता है option number B twelve, vitamin B twelve जो है डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अगला ट्वेंटी टू, आपसे रीजनिंग के बारे में पूछा गया है। क्या पूछा गया है? विकल्प का चयन करना है जो श्रृंखला को पूरा करेगा। आपके लिए एक सीरीज दी हुई है A B E F G K L M N, उसके बाद में कौन सा नंबर आएगा जो इस श्रृंखला को पूरा करेगा? बताइए क्या होगा आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर सीरीज़ पूरी लिखकर बताइएगा सीरीज़ क्या बन रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, बात हो रही है एक अध्ययन की, तो ऑन्कोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है आपको ये बताना है। जनसंख्या का, पक्षियों का, कीटों का या कैंसर का। बताइए किसका अध्ययन करेंगे आप ऑन्कोलॉजी में। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो ऑप्शन नंबर डी कैंसर का अध्ययन करते हैं हम ऑन्कोलॉजी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर ये रहा स्क्रीन पर। पीयूष ग्रंथि शरीर में कहाँ अवस्थित होती है ये आपको बताना है। बताइए क्या होगा आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। पीयूष ग्रंथि जो है आपका मस्तिष्क के नीचे, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ट्वेंटी फिफ्थ में आपसे पूछा गया है उस विकल्प का चयन करना है जो इस श्रृंखला को पूरा करेगा। आठ, आठ के बाद इक्कीस, फिर सिक्सटी, फिर वन डबल सेवन, उसके बाद क्या आएगा आपको ये बताना है। चलिए चेक करते हैं राइट आंसर क्या है। तो इसका राइट आंसर है five twenty eight, option number B right answer है। कमेंट बॉक्स में सीरीज ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, ये रहा स्क्रीन पर। दोस्तों कौन सा हार्मोन लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है? बताइए क्या होगा आंसर इसका।
चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर डी एड्रेनलिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 ये रहा स्क्रीन पर। आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी तथा बहिःस्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी तथा बहिःस्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? ऑप्शन आपके सामने ये रहे, बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर ए अग्नाशय इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसे आप इंग्लिश में पैंक्रियाज भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये रहा, मानव रक्त का पीएच कितना होता है? बताइए दोस्तों क्या होगा इसका आंसर। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। मानव रक्त का पीएच मान जो है ऑप्शन नंबर बी 7.4 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। दोस्तों गुर्दे की कार्यात्मक इकाई क्या है? किडनी की कार्यात्मक इकाई क्या है? आपके पास चार ऑप्शन हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको आंसर देना है। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है nephron. Option number B right answer हो जाएगा। नेफ्रॉन जो है गुर्दे की कार्यात्मक इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आज का अंतिम क्वेश्चन set paper का, क्वेश्चन नंबर थर्टी, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। चलिए चेक कर लेते हैं राइट आंसर क्या है। तो पेनिसिलिन की खोज जो थी option number C Alexander Fleming ने की थी। Option number C right answer है। तो दोस्तों ये थे set paper, अपना स्कोर ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। अब हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं सरप्राइज क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। रीजनिंग का क्वेश्चन है, रिलेशन पूछा गया है आपसे। एक लड़की का परिचय देते हुए अंकित कहता है वह मेरी माँ की बहन के बेटे की बहन है। अंकित लड़की से कैसे संबंधित है? आपके पास ये चार ऑप्शन हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको राइट आंसर देना है। अपना आंसर ज़रूर दें कि आपका आंसर क्या होगा। दोस्तों set paper अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।